T20 world cup का घमासान शुरू होने जा रहा है और इस घमासान के लिए भारतीय क्रिकेट टीम के योद्धाओं की घोषणा कर दी गई है। आपको बता दें कि BCCI की आज हुई मीटिंग में अजीत आगरकर की अध्यक्षता वाली कमेटी ने 15 सदस्यीय खिलाड़ियों की घोषणा की है। इसके साथ ही चार रिजर्व खिलाड़ियों को भी टीम स्क्वाड में जगह दी गई है। इस बार वेस्टइंडीज और संयुक्त राज्य अमेरिका के संयुक्त तत्वावधान में खेले जाने वाले T20 world cup को लेकर लंबे समय से कयास चले आ रहे थे कि भारतीय टीम में आखिर कौन जगह बनाएगा। आपको बता दें कि भारतीय टीम में कप्तान रोहित शर्मा टीम की अगवानी करते हुए वर्ल्ड कप के लिए अपना मिशन शुरू करेंगे। टीम को कुछ इस प्रकार रखा गया है क्योंकि कई खिलाड़ियों को लेकर लगातार क्रिकेट प्रेमियों के जहन में कई सवाल थे कि क्या वो टीम में जगह बना पाएंगे, क्योंकि आईपीएल 2024 में खिलाड़ियों के दमदार प्रदर्शन के चलते BCCI के सामने बड़ा संकट खड़ा हो गया था कि आखिर वह किन खिलाड़ियों को टीम में लें और किन को ड्रॉप करें। टीम को कुछ इस प्रकार रखा है, रोहित शर्मा को टीम की कप्तानी दी गई है, तो वहीं यशस्वी जायसवाल, viratkohli, Surya Kumar Yadav, rishabhpant, Sanju Samson, Hardik Pandya, Hardik Pandya को उपकप्तानी सौंपी गई है। इसके साथ ही शिवम दुबे, रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव, युजवेंद्र चहल, अर्शदीप सिंह, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज को जो 15 खिलाड़ियों का दल है उसमें शामिल किया गया है। तो वहीं रिजर्व खिलाड़ियों की अगर बात करें तो शुभमन गिल, रिंकू सिंह, खलील अहमद और आवेश खान को जगह दी गई है। संजू सैमसन के लिए लंबे समय से ये कहा जा रहा था कि वह भारतीय टीम में मुश्किल ही जगह बना पाएंगे, लेकिन मौजूदा आईपीएल के मुकाबलों में संजू सैमसन की कप्तानी, इसके साथ ही उनकी दमदार बल्लेबाजी के चलते भारतीय टीम में उन्होंने जगह बनाई है। तो वहीं BCCI ने कप्तानी के रूप में रोहित शर्मा पर भरोसा जताया है। ऐसे में साल 2007 में जहां इंडिया ने पहली बार T20 world cup आयोजित हुआ था और उसका सिरमौर बना था, उसके बाद से ही भारत की झोली में T20 world cup की ट्रॉफी नहीं गिरी है। ऐसे में इस बार BCCI ने अपनी बेस्ट टीम को चुनते हुए कोशिश ये की है कि इस बार भारत जो वेस्टइंडीज और संयुक्त राज्य अमेरिका के संयुक्त तत्वावधान में T20 world cup खेला जाना है, वहां पर फतेह हासिल करके आएगी। हालांकि आपको बता दें कि वेस्टइंडीज में जहां तेज पिचों का सामना भारतीय खिलाड़ियों को करना पड़ेगा, तो वहीं संयुक्त राज्य अमेरिका की पिच धीमी होने के चलते उनको समस्या भी हो सकती है। लेकिन इस बार का T20 world cup काफी रोमांचक होगा, इसका उदाहरण आईपीएल 2023 में देखा जा चुका है। आप देखते रहिए The Nagari News, मैं हूं ललित वर्मा।